पूजा के लिए पूजा के लिए जो कमरा बनाया चाहता है वो वास्तु सास के अनुसार होना चाहिए या किस तरह से और मुर्ती किस थापने किस प्रकार होने चाहिए वैसे हिंदू सब्यता के अनुसार माना चाता है पूजा का कमरा हमारे घर का सबसे अभी न अंग होता है कहते हैं कि पूजा के कमरे को ध्यान करने के लिए अलग ही मनाया जाता है उसमें हम भगवान की पूजा करते हैं और ध्यान में डगाते हैं पूजा करना है पूजा करन या मुर्टी किस ताप्ता हम किस प्रकार अपने घर में करें ताकि घर में सुख, सम्रिदी और खुशियां आती रहें नमबर एक, जहां पर आपका मंदीर है, मंदी ध्यान रखें कि साफ सुत्रा होना चाहिए, सफाय का ख्या रखें और मंदीर हमेशा उत्तर पूर्व दिशा में होना चाहिए, और यदि उसका मुख पशिन से पूरव की और या पूरव से पशिन के और होना अनिवार है बरना आपके घर में सुख सम्रिदी पाईगी रही, बलकी परेशानियों का घर भी बन सकता है कोशिश करें कि आप अपने घर या भुगवान के घर को उत्तर पूर्व दिशा में ही बनाते हैं तो इससे आपके घर में खुशियां वा सम्रिदी रही कराएंगे बर दो, पूझा का घर किसी का भी बना हो, लकडी का हो या चंदन का हो या फिर साबोन का हो, किसी भी तरह का मंदिर बना हुआ हो, लेकिन उसकी उपर का जो आकार होता है वो शंकु के आकार का होना चाहिए, यानिकि इस प्रकार से, इस प्रकार से अगर आपका मंदिर है तो आपके घर में खुशिया आने ही आनी है नमबर तीन यदि आपके घर में धार्मिक पुस्टके हैं तो आप उन पुस्टकों को पच्छी में दक्षिन दिशा में ही रखें क्योंकि उन पुस्टकों को दक्षिन और पच्छिन दिशा में रखने से आपका अध्यार में ज़्यादा परभाव पड़ेगा और उससे आपको क्यान की शक्ती भी मिल सकती है 4. पूजा का घर आपके या तो कमरे में नहीं होना चाहिए बैडरूम में भी नहीं होना चाहिए और सोचाले जहां पर आपका बात्रूम है उसके नीचे या उपर भी नहीं होना चाहिए क्योंकि वहाँ से नकारात्मा पूर्जा निकलती है और जिसका बर्वाव आपके उपर भी पड़ेगा इसलिए पूजा का घर इन स्थान पर बिल्कुल भी ना बन बढ़े नमबर पाच यदि आप पूजा का इस्थान बन बा रहे हैं और मुर्टी की स्थाबना कर रहे हैं दक्षिन दिशा की और मुख करके इन मुर्टियों को ही रखें कडिश भगवान, दुर्गमा और कुवेर इनकी मूर्थी हमेशा दक्षिन की और मुख करके रखे लेकिन हनुमान की मूर्थी कभी भी दक्षिन की तरह मुख करके ना रखे कि उनकी परविती अरगी के साथ चुटती है उनकी मूर्थी कभी भी दक्षिन की और मुख करके ना रखे तो ये हैं वह कारण यदि आप पूजा का इस्थान बनवा रहे हैं, मुर्थी की इस्थापना कर रहे हैं, तो वह इस प्रकार ही करें क्योंकि यह नियवा कानुन के अनुसार ही यदि आप अपनी घर में पूजा के स्थान बनवाते हैं अब आस्तो सास्त के इसाफ से ही बनवाते हैं तो इससे आपके घर में सम्रिती और सुक आएगा मेरी वीडियो को लाइक शेर और सस्क्राइब करना ना बूलें जब तक के लिए मैं पृती स्रीवास तब आपसे इजाज़त लेती हूँ